आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
तो क्वेश्चन कह रहा है कि select the correct statement, right. हमें नीचे चार स्टेटमेंट्स दे रखे हैं और इनमें से कौन सा सही है वो हमें सेलेक्ट करना है, राइट। ये स्टेटमेंट्स क्या है, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब और किलोग्राम पर मीटर क्यूब जो है उनके बीच का कोरिलेशन पूछा है, राइट। तो हम ले लेते हैं एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। अगर इसे हमें कन्वर्ट करना है तो हमें पहले इनके कोरिलेशन पता होने चाहिए। हमें पता है एक किलोग्राम्स में कितने ग्राम्स होते हैं, वन थाउजेंड ग्राम्स, सही है। और एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, हंड्रेड सेंटीमीटर। तो फिर अगर हम इसे कन्वर्ट करें तो वन डिवाइडेड बाय थाउजेंड, तो ग्राम्स तो किस में कन्वर्ट हो गए, किलोग्राम्स में। और सेंटीमीटर को अगर कन्वर्ट करना है मीटर में तो उसको कर देंगे डिवाइड बाय हंड्रेड, तो वो आ जाएगा न्यूमरेटर में, तो इंटू हंड्रेड का क्यूब, और ये किस में कन्वर्ट हो गया, मीटर क्यूब में। ये हुआ टेन की पावर सिक्स, ये टेन की पावर थ्री। ओवरऑल क्या बचेगा, वन थाउजेंड टेन की power three kilograms पर मीटर क्यूब, यानी कि एक ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में हमारे पास one thousand kilograms पर मीटर क्यूब होते हैं, राइट। तो पहला ऑप्शन तो हो गया सही, दूसरा वाला है गलत। तीसरा ऑप्शन भी हमारे पास जो है, अगर ये हंड्रेड ग्राम है तो हंड्रेड ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में तो कितना होगा, ten raise to power five kilogram, ये भी गलत है। और one kilogram पर metre cube is equal to one gram पर मीटर क्यूब, ये तो गलत है ही। तो सही आंसर क्या हो गया, ऑप्शन ए।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।